Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, विंटर सीजन है। विंटर सीजन में बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट आते हैं और विंटर का नज़ारा तो बहुत ही अच्छा होता है। इतने सारे फ्लावरिंग प्लांट होते हैं कि कौन-कौन से प्लांट हम नर्सरी से बाय करें। कितने भी प्लांट हम अपने गार्डन में लेकर आते हैं फिर भी फ्लावर प्लांट की कमी हो ही जाती है। तो आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है विंटर का, उसकी केयर टिप्स शेयर करूंगी और किस तरह की मैं उसकी देखभाल कर रही हूँ, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं और किस तरह से अपने प्लांट को हमें बचाना है, कैसे फ्लावरिंग लेनी है, सारी केयर बताऊंगी फ्रेंड्स। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। गार्डनिंग से रिलेटेड बना, वीडियो बनाती हूँ फ्रेंड्स, तो यदि गार्डनिंग का यदि किसी टॉपिक पर वीडियो बनाना होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कौन से टॉपिक में आपको वीडियो चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इस तरह का कुछ नज़ारा है। ग्रास को क्या करती हूँ फ्रेंड्स, जब बारिश होती है तो मैं उठा देती हूँ ग्रास को, क्योंकि पानी भर जाता है, दिक्कत होती है। तो इस समय मेरे गार्डन में देखिए बहुत ही खूबसूरत ester plant के बारे में मैं आज बात करूँगी। ester plant बहुत ही खूबसूरत, इसके फ्लावर देखिए कितने प्यारे फ्लावर हैं। और मेरे पास लगभग छः प्लांट है और अभी दो प्लांट, दो तीन प्लांट में फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। पिंक वाला देखिए कितना प्यारा है। तो एस्टर की पूरी जानकारी दूंगी, मिट्टी से लेके पूरा फर्टिलाइज़र तक। तो फ्रेंड्स इसके लिए मिट्टी आप बिल्कुल वेल ड्रेन मिट्टी बनाइए। एक भाग गार्डन की मिट्टी, एक भाग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद, एक भाग सेंड, एक मुट्ठी नीम खली, एक चम्मच फंगीसाइड पाउडर और इस तरह से आप जो है इसकी मिट्टी बनाइए। डीएपी के दाने अगर आप मिलाना चाहें तो चार पांच दाने या फिर देखकर क्वांटिटी देखकर मिला सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। इस तरह की मिट्टी आप तैयार करें और राइस हस्क ज़रूर इस्तेमाल करें। जो विंटर सीजन का जितने भी आप प्लांट लगाते हैं फ्रेंड्स, उसमें धान की भूसी का इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। बहुत ही वेल ड्रेन मिट्टी बनती है और आपका प्लांट भी बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। तो ये तो हो गई फ्रेंड्स मिट्टी की बातें। इसको कैसे जगह पर प्लेस करना है तो इसे मैं बिल्कुल धूप वाली जगह पर प्लांट को आप दिन भर की जहां धूप आती है वहां पर रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है।
तो एस्टर के
या कम से कम चार घंटे की धूप तो ज़रूर लगनी चाहिए। बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा आपका प्लांट। कुछ परेशानियां भी आती है फ्रेंड्स इस समय, जैसे गुलदाउदी में काले पीले कलर के छोटे-छोटे कीड़े हो जाते हैं। एस्टर के प्लांट यदि उनके संपर्क में हैं तो उनमें भी हो जाते हैं।
तो देखिए लाइट पिंक कलर का है।
वाइट में पिंक का कॉम्बिनेशन है, बहुत ही खूबसूरत है। एस्टर का प्लांट फ्रेंड्स एक ही बार फ्लावरिंग करता है, फिर दोबारा ये प्लांट फ्लावरिंग नहीं करता है, ख़राब हो जाता है। सीजनेबल प्लांट है, लेकिन फ्लावरिंग आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में हर ब्रांच में फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है। इसमें एक समस्या और भी आ रही है, देखिए इनकी पत्तियां बिल्कुल ऐसे लगती है जैसे कि पाउडर सा कुछ हो गया है, पाउडर लग गया है, इस टाइप का एक प्रॉब्लम आती है पत्तियों में। तो इनकी समस्या को दूर करना बहुत ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो आपका प्लांट की जितनी पत्तियां हैं वो सारी पीली हो जाएंगी, पीली सी होकर जो है ख़राब हो जाएंगी। देखिए इस तरह के हैं। तो इंसेक्ट अटैक का ही ये प्रभाव है। इंसेक्टिसाइड अप्लाई करना बहुत ज़रूरी हो जाता है और ये कीड़े हमको दिखाई नहीं देते हैं।
तो इस नाम से ना ये इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। तो कोई भी, मैं तो इन दोनों प्लांट में जो है अभी बहुत ज़्यादा पत्तियाँ ख़राब सी होने लगी थी तो इमिडा क्लोरोप्लेट का जो आता है पाउडर फॉर्म में मैं लेकर आई हूँ, लिक्विड में भी आता है इंसेक्टिसाइड, उसका स्प्रे ज़रूर करिए। नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए तो ऐसी दिक्कतें नहीं आएँगी। और कोई भी इंसेक्ट अटैक होता है तो आपको इंसेक्टिसाइड अप्लाई करना है। हर पंद्रह दिन में नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए तो कोई परेशानी नहीं होगी। फ्लावरिंग प्लांट बहुत ही खूबसूरत है एस्टर का। देखिए इनके फ्लावर बहुत ही गुलदाउदी की तरह खूबसूरत होते हैं। तो चलिए फर्टिलाइज़र की बात करते हैं फ्रेंड्स कि किस तरह का फर्टिलाइज़र हमें अपने प्लांट को देना है और वाटरिंग कैसे करना है। सबसे पहले वाटरिंग की बात करते हैं। वाटरिंग आपको विशेष तौर पे ध्यान देकर ही इसमें पानी डालना है, नहीं तो ये प्लांट जो है बहुत जल्दी इनकी रूट्स जो है गल जाती है और प्लांट खराब हो जाता है। विंटर के जितने भी प्लांट होते हैं फ्रेंड्स, वो अधिकतर जो है ओवर वाटरिंग से ही प्लांट खराब होते हैं। क्या होता है फ्रेंड्स, गमले की जो मिट्टी होती है वो ऊपर से सूखी तो दिखाई देती है, ऊपरी परत जो है वो सूख जाती है लेकिन अंदर से गीली होती है। तो हमेशा जब भी आप पानी देते हैं गमले में तो मिट्टी ज़रूर चेक कर लीजिए। कम से कम एक से दो इंच दो इंच की लेयर की मिट्टी जब सूख जाती है तभी इनमें आप पानी दीजिए। ऊपर से आप गमले की मिट्टी देख लेते हैं कि सूख गई है और सूखी दिखाई देती है तो आपको लगता है कि गमले की मिट्टी सूख गई है, तो ऐसा नहीं होता है। एक बार ज़रूर किसी टूल्स की मदद से आप एक बार मिट्टी को चेक करके देखिए, उसके बाद इसमें पानी दीजिएगा। ओवर वाटरिंग मत करिएगा, नहीं तो प्लांट ख़राब हो जाता है। तो ये तो हो गई पानी की बात। और किस तरह से पानी देना है, तो मैं अपने प्लांट को फ्रेंड्स मैं दो दिन में पानी देती हूँ, पर डे पानी नहीं देती हूँ। दो दिनों के बाद तीसरे दिन में पानी देती हूँ। और वैसे तो आपको पता चल ही जाएगा, अगर ज़्यादा ही पानी की ज़रूरत होगी तो आपके प्लांट की पत्तियाँ जो है बिल्कुल झुक जाएँगी। और देखिए ज़्यादा प्रभाव होने से इस तरह की पत्तियाँ हो जाती है, आपको दिख रही होंगी हल्का सा रेडिश हो गया है। तो इस बीमारी का इलाज तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि इंसेक्टिसाइड अप्लाई करते रहिए। और ये प्रॉब्लम जो है वर्बीना के प्लांट में भी आता है। मेरे यहाँ पिछले बार जो वर्बीना का प्लांट था पिछले सीजन में, वो इसी तरह की बीमारी से मेरा प्लांट जो है बिल्कुल ख़राब सा हो गया था। बहुत कोशिश की, बहुत इंसेक्टिसाइड अप्लाई किए मैंने, लेकिन फिर भी कोई असर नहीं हुआ था। इन प्लांट में भी वैसा ही कुछ दिख रहा है, लेकिन मैंने इसे कल जो है इंसेक्टिसाइड जो है अप्लाई किया है और नीम ऑयल भी स्प्रे किया है। तो देखते हैं कब तक ये प्लांट बच पाते हैं कि नहीं बच पाते हैं। फिलहाल तो फ्लावरिंग बहुत अच्छे से कर रहा है। दूसरी बात आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको इस तरह से गुड़ाई करना है। आपको हर कम से कम एक हफ्ते में एक दो बार तो ज़रूर गुड़ाई करिए आप, जिससे कि इनके जड़ों को अच्छे से ऑक्सीजन मिले और हमारा प्लांट बहुत अच्छा हेल्दी रहे। और मेरी गमले की मिट्टी थोड़ी गीली है, देखिए कल, क्योंकि कल ही मैंने इसमें पानी डाला था और थोड़ी गीली है।
इन प्लांट को क्या फर्टिलाइज़र देना है तो इस समय लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत ही बेस्ट होता है, वो भी सरसों खली, नीम खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र। 100 ग्राम सरसों की खली को आप जो है डुबा लीजिए और उसमें 100 ग्राम में कम से कम एक मुट्ठी नीम खली डाल दीजिए और उसे 24 घंटे के लिए भिगा के रख दीजिए। मैं तो तीन दिनों तक भिगाती हूँ, आप भी तीन दिन तक भिगाइएगा तो उसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहता है। पानी में इन दोनों को, सरसों खली और नीम खली को डुबा कर रख दीजिए तीन दिनों तक। और एक मग्गा जब आप सरसों खली का पानी लेते हैं तो कम से कम दस लीटर सादा पानी लीजिए, नॉर्मल पानी। उसमें एक लीटर जो, एक मग जो है सरसों खली, नीम खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल दीजिए और दोनों को मिक्स करके जितने भी आपके विंटर के प्लांट है सभी को दीजिए। बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। और अगर आप चाहते हैं कि कुछ फंगस अटैक हो तो उसमें जो है एक चम्मच या दो चम्मच आप फंगीसाइड पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं होता क्योंकि नीम खली भी हमारा फंगीसाइड का ही काम करता है। तो इस तरह से आप फर्टिलाइज़र कम से कम 20 दिनों में एक बार दीजिए, क्योंकि विंटर का जो प्लांट है सीजनेबल प्लांट है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है तो इनको समय समय पे भोजन बहुत ज़रूरी हो जाता है फर्टिलाइज़र देना। तो बस फ्रेंड्स, आप इसी तरह से इनको फर्टिलाइज़र दीजिए। 20 से 25 दिनों का गैप ज़रूर रखिए। जल्दी जल्दी भी फर्टिलाइज़र अपने प्लांट को मत दीजिएगा, जिससे कि आपका प्लांट बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। इंसेक्ट अटैक को हमेशा पत्तियों के पीछे ज़रूर आप देखिए, वॉच करिए। और गमले की मिट्टी में भी कैटरपिलर जो है, मेरे यहाँ तो यही दिक्कत हो गई थी कि मैं पत्तियों को देखती थी लेकिन गमले की मिट्टी को नहीं देखती थी। और कैटरपिलर क्या है फ्रेंड, रात में अटैक करते हैं और दिन में जो है बिल्कुल वो कुछ भी नहीं करते, गमले की मिट्टी में ही बैठे रहते हैं और मिट्टी के ही कलर में होते हैं तो हमें दिखाई नहीं देते हैं। और मैं भी ऐसा ही करती थी, लेकिन जब मैंने एक दो प्लांट के गमले की मिट्टी देखी तो गमले की मिट्टी में बिल्कुल सोए रहते थे। तो आप गमले की मिट्टी को भी ज़रूर अच्छे से देखिए। कैटरपिलर।